सो लास्ट वीडियो में हमने यहाँ पे डिस्कस किया था लॉगिन फॉर्म admin के लिए हमने यहाँ पे क्रिएट किया था, ठीक है। हमने जस्ट यहाँ पे लॉगिन फॉर्म क्रिएट किया है और इसकी कोडिंग अभी अभी करना बाकी है। तो ये हमने यहाँ पे index dot P H P file थी जिसमें हमने यहाँ पर ये लॉगिन पेज यहाँ पे क्रिएट किया था, जिसमें ईमेल आईडी और पासवर्ड और एक सबमिट बटन है। बटन का नाम है यहाँ पे admin लॉगिन, ठीक है। सो अब हम इसकी कोडिंग करते हैं कि यूज़र अगर इसमें लॉगिन करता है तो सक्सेसफुली अगर लॉगिन होता है तो उसको admin dashboard page पे यहाँ पे रिडायरेक्ट करना है, मतलब कि सक्सेसफुल लॉगिन हो जाएगा। और अगर wrong email ID password enter करता है तो वापस से इसी पेज पे वो रिफ्रेश होके आ जाएगा, ठीक है। तो इसकी हमें कोडिंग लिखनी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब हम कोडिंग लिखेंगे यहाँ पर अगर admin लॉगिन पेज मतलब कि सबमिट बटन अगर सेट है, मतलब कि इस पर क्लिक होता है तो क्या करना है, ठीक है। तो आपको पता है कि इस सेट फंक्शन का यूज़ करते हैं हम यहाँ पर। तो मैं क्या करूँगा, टॉप पे यहाँ पे कोडिंग करूँगा PHP की, ठीक है। और PHP की कोडिंग मुझे लिखना है तो PHP की टैग स्टार्ट करूँगा। और यहाँ पर अब मुझे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, सेशन स्टार्ट कर लेता हूँ, क्योंकि बाद में कहीं सेशन की हमें ज़रूरत पड़े तो मैं सेशन स्टार्ट कर लेता हूँ। ये लाइन पहली लाइन होनी चाहिए, PHP का कोड स्टार्ट होता है वहाँ उसमें, तो इसलिए मैं इसको सेशन स्टार्ट पहले कर लिया। और अब हम इफ़ फंक्शन का यूज़ करते हैं, ठीक है। और हम चेक करते हैं अगर इस सेट फंक्शन का यूज़ करते हैं, अगर इस सेट है मतलब कि जो बटन है हमारा जिसका नाम है यहाँ पे admin लॉगिन, अगर ये बटन सेट है मतलब कि इस पर क्लिक हुआ है तो क्या करना है, तो हमें डेटाबेस से कनेक्शन करना है और डेटाबेस से कनेक्शन सेट करके वहाँ पे चेक करना है कि डेटाबेस में जो admin के ईमेल आईडी पासवर्ड हैं वो यूज़र जो फॉर्म में टाइप करता है वो ईमेल आईडी और पासवर्ड से मैच करता है या नहीं। अगर मैच करता है तो सक्सेसफुली लॉगिन कर देंगे, ठीक है। तो अगर हमें उसका डेटाबेस का कनेक्शन करना है तो मैं क्या करता हूँ, जो यहाँ पर मैं इस कोड को कॉपी कर लेता हूँ जो कि तीन या चार लाइन है जो कि डेटाबेस कनेक्शन में सेम होती है, ठीक है। मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पर अब हम बात करते हैं आगे की। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेबल का नाम चेंज करेंगे, जो क्वेरी है हमारी सेलेक्ट ऑल फ्रॉम, अब की बार हमने admin की डिटेल है तो admin नाम की टेबल है जिसमें admin की email ID password and save हैं, तो वहाँ से हम उनको फैच करेंगे। सेलेक्ट ऑल फ्रॉम admin, ठीक है। वेयर कंडीशन में लगाएंगे कौन से admin की, वैसे admin अभी एक ही है, अगर मोर देन वन admin है तो कौन से admin की डिटेल फैच करनी है। Select all from admin where email equal, जो ईमेल आईडी है वो किसके इक्वल होनी चाहिए, जो कि पोस्ट के द्वारा यहाँ पर हमें एंटर करेगा, जो सबमिट फॉर्म में जो सबमिट करेगा ईमेल आईडी, उस ईमेल आईडी के करस्पॉन्डिंग admin की डिटेल हमें फैच करनी है, ठीक है। सो ये सब यहाँ पे फैच हो जाएगी। अब हम वाइल लूप के अंदर बात करेंगे, अगर मतलब कि इफ़ जो यूज़र ने डेटाबेस में जो सॉरी डेटाबेस में जो ईमेल आईडी पड़ी हुई है, ठीक है, ईमेल आईडी है, वो यूज़र फॉर्म के थ्रू जो एंटर कर रहा है, जो कि पोस्ट के थ्रू आएगा, उससे मैच करता है या नहीं, ठीक है, यही तो हमें चेक करना है। अगर उससे मैच करता है तो हम सिंपल यहाँ पे लिखेंगे, ए, मतलब कि ईमेल आईडी अगर मैच किया तो फिर हम अगेन पासवर्ड चेक करेंगे, ठीक है, और पासवर्ड चेक करेंगे। पासवर्ड के लिए भी हम क्या करेंगे, रो मतलब कि जो डेटाबेस में जो पासवर्ड हैं वो यहाँ पर जो यूज़र फॉर्म के थ्रू एंटर करेगा उससे मैच करता है नहीं, ठीक है, उससे मैच करता है यानी पासवर्ड, ठीक है। अगर इससे मैच करता है इसका मतलब है कि लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा। तो लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हेडर फंक्शन का यूज़ करके रिडायरेक्ट कर देंगे इसको किस पेज पे, यहाँ पर इसको हम रिडायरेक्ट कर देंगे admin dashboard dot P H P file पे, ठीक है, admin dashboard dot P H P file पे रिडायरेक्ट कर देंगे। एल्स अगर पासवर्ड रॉन्ग है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इको करके यहाँ पर मैं, वैसे तो हम PHP में जावास्क्रिप्ट लिख नहीं सकते हैं, जावास्क्रिप्ट कोड, बट हम इको फंक्शन में लिख सकते हैं। तो इको में मैं स्क्रिप्ट टैग का यूज़ करके यहाँ पर, ठीक है, इको फंक्शन में, सो इको मेथड, इसमें मैं स्क्रिप्ट का यूज़ करके यहाँ पर अलर्ट मैसेज दे सकता हूँ। अलर्ट, यहाँ पर हम क्या करेंगे, रॉन्ग पासवर्ड, ठीक है, रॉन्ग। तो अब यहाँ पर एक बार इसको मैं चेक करता हूँ, ठीक है, तो इसको मैं एक बार रिफ़्रेश करता हूँ और पहले तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ईमेल आईडी और कोई रॉन्ग पासवर्ड टाइप करके अगर मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं रॉन्ग पासवर्ड का मैसेज देगा और वापस से इसी पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। बट मैं अगर करेक्ट ईमेल आईडी और करेक्ट पासवर्ड एंटर करके एंटर करके लॉगिन करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये admin dashboard page पे जा रहा है, इसका मतलब कि सक्सेसफुली लॉगिन हो रहा है। अब हमें यहाँ पे admin dashboard dot P H P file है वो यहाँ पे बनानी है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, admin में मैं न्यू फाइल क्रिएट करूँगा और न्यू फाइल क्रिएट करूँगा, उसका नाम यहाँ पे मैं दूंगा admin dashboard dot P H P, ठीक है। अब admin dashboard dot P H P में हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो ऊपर है जो मेनू बार है और हेडर है उसको तो सेम रखेंगे और फिर उसमें हम कुछ बटन्स वगैरह बनाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार के लिए मैं इसको यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ, जो कि इंडेक्स जो हमारी फाइल है इंडेक्स डॉट पी एच पी, इसके कोड को मैं कॉपी कर लेता हूँ। कहाँ से, एच टी एम एल कोड को। तो पी एच पी का हमने कोड लिखा है, इसको कॉपी नहीं करेंगे इसको, ठीक है। एच टी एम एल का कोड मैंने कॉपी किया, इसमें मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। और एक बार मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इंडेक्स डॉट पी एच पी वाला कोड हमने कॉपी किया है, इसलिए ये आ रहा है। अब हम यहाँ पे ये जो लॉगिन फॉर्म है इसको यहाँ पे <clears throat> रिमूव करना है और इसकी जगह हम यहाँ पर आगे जो हमारा डैशबोर्ड पेज है उसको तैयार करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर डैशबोर्ड पेज को हम तैयार करेंगे तो इसमें हम क्या करेंगे वो यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ बटन्स क्रिएट करेंगे, ठीक है। कुछ यहाँ पे बटन क्रिएट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम उन बटन्स पे कोडिंग स्टार्ट करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसको मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ, इनको मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर जो मैंने एक डिव टैग बनाया है जिसकी क्लास है रो, और अगेन एक मैं डिव टैग बनाऊँगा, ठीक है, और उसकी क्लास मैं लेट से यहाँ पे दूंगा class col M D let से टू, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पहले मैं जैसे ग्रिड सिस्टम है बूटस्ट्रैप में, वो आपको पता है कि ट्वेल्व ग्रिड सिस्टम में डिवाइडेड होता है, तो मैं ट्वेल्व को क्या करूँगा, टू एट और टू में डिवाइड करूँगा, ठीक है, टू एट और टू, और मैं पहले और लास्ट का टू वाला इस खाली छोड़ूंगा ताकि ये प्रॉपर स्पेसिंग लेफ्ट राइट में मैं मैनेज रहे, और जो एट वाला है उसमें हम यहाँ पर कुछ बटन्स क्रिएट करेंगे, ठीक है। अब बटन क्रिएट करेंगे तो हम फॉर्म, फॉर्म क्रिएट करूँगा पहले, उसमें बटन क्रिएट करूँगा मैं, ठीक है। और फॉर्म में आपको पता है जब भी हम फॉर्म क्रिएट करते हैं तो आपको यहाँ पर एक्शन और मेथड देना होता है, ठीक है, एक्शन और मेथड। और इसमें मैं बटन क्रिएट करूँगा तो ए टैग की सहायता से करूँगा और इसकी क्लास लेट से मैं यहाँ पे दूंगा, आपको पता है इसकी क्लास होगी, बटन क्रिएट कर रहे हैं तो B T N, B T N primary, let से पहला कलर मैं प्राइमरी रखता हूँ, ठीक है। और फिर इसमें हम यहाँ पे देंगे लेट से बुक रूम, ठीक है। तो एक बटन हमने क्रिएट किया है। इसी तरीके से मैं तीन या चार बटन और क्रिएट कर लेता हूँ। एक होगा बुक रूम के लिए, सेकंड होगा चेक रूम स्टेटस, फिर होगा व्यू यूजर डिटेल के लिए, फिर होगा रिसेंटली चेकआउट्स के लिए और होगा लॉग आउट के लिए, ठीक है। तो इनको मैं चेंज कर लेता हूँ। पहला हो गया बुक रूम के लिए, सेकंड हो जाएगा यहाँ पर चेक रूम स्टेटस, और थर्ड हो जाएगा यहाँ पे view user detail, view user detail, और फिर हो जाएगा रिसेंटली चेकआउट्स, रिसेंटली चेकआउट्स, और फिर हो जाएगा लॉग आउट, ठीक है, लॉग आउट। और इनका कलर हम चेंज कर लेते हैं, ये है प्राइमरी, तो लेट से प्राइम सेकंड को मैं रख देता हूँ यहाँ पे सक्सेस। ये बूटस्ट्रैप में बटन हैं, आप इजीली गूगल पे सर्च करके भी देख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा नहीं पता है इनके बारे में, ठीक है। वार्निंग, लेट से इसको इन्फो, और इसको डेंजर मतलब कि रेड, ठीक है। अब मैं इसको एक बार रिफ्रेश करके आपको आउटपुट चेक कराता हूँ, तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आउटपुट यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। सो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसके बाद की यहाँ पे कोडिंग करेंगे, इन बटन्स पे काम करेंगे। पहले हम जैसे अगर बुक रूम पे क्लिक करेगा तो क्या होगा, जैसे है ना, फिर check room status, view user detail, recently checkout, log out, इन पे काम करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं बुक रूम की। अगर मैं बुक रूम बटन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो क्या होगा, ये बुक रूम वाला बटन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो हम चाहते हैं हम जैसे ही बुक रूम पे क्लिक करेगा तो रूम्स हमें दिखाई देना चाहिए, जैसे हमने यूजर के लिए क्रिएट किया था रूम और उनका स्टेटस अवेलेबल है या बुक है वो दिखाई देना चाहिए ना। तो ऐसे ही हम admin में भी rooms dot P H P नाम की एक फ़ाइल बनाएंगे, rooms dot P H P, उसको मैं क्रिएट करता हूँ, ठीक है। तो मैं ये यहाँ पर यूज़र के लिए, इसको कंफ्यूज नहीं होंगे इसमें आप, ठीक है। ये मैं rooms dot P H P admin में वापस क्रिएट कर रहा हूँ, मैं admin में एक फ़ाइल क्रिएट करता हूँ, मैं इसको मैं सेव करता हूँ, let's say rooms dot P H P, ठीक है। और मैं जो ये यूज़र वाली rooms dot P H P है इसी के कोड को कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि कोड ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम होना होगा, थोड़ा इसमें आगे हम चेंजेस करेंगे जो अभी कर लेते हैं, ठीक है। सो जैसे अब मैं अगर मैं इसको रिफ़्रेश करके और मैं क्लिक करता हूँ बुक रूम पे, तो आप देखेंगे यहाँ पे rooms dot P H P वाली फाइल पे रिडायरेक्ट होगा, बट यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है because इसमें यहाँ पर बूट स्ट्रैप अभी अप्लाई नहीं हुआ है, ठीक है। तो बूट स्ट्रैप अप्लाई नहीं हुआ है, ये इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि हमने ये कॉपी किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऊपर लिंक है, फाइल हमने इंक्लूड किए हुए हैं, उनका पाथ यहाँ पे चेंज हो चुका है, क्योंकि अभी हम हैं admin के अंदर, जबकि ये फाइल है admin फोल्डर से बाहर है। तो मैं इनको एक स्टेप बाहर जाऊँगा, एक फोल्डर बाहर जाऊँगा, तो आपको पता है कि हम डबल डॉट्स और फॉरवर्ड स्लैश का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसका मतलब होता है वह एक फोल्डर बाहर, ठीक है। तो इनको मैं सबके लिए चेंज कर दूंगा जितनी भी फाइल्स हैं उनके लिए, और इनको मैं चेंज करके अगर मैं आउटपुट चेक करता हूँ, इसको रिफ़्रेश करता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर प्रॉपर ये दिखाई दे रहे हैं, जो कि है room booking page है, जो कि हमारा यूज़र के लिए था वैसा ही दिखाई दे रहा है। अब इसमें हम ये admin के लिए है चूँकि, तो इसमें हम कुछ चेंजेस करेंगे। जैसे यहाँ पर बुक और मैं अनबुक का बटन भी यहाँ पे बनाने वाला हूँ सबके लिए। जैसे अभी रूम अवेलेबल है, अवेलेबल है तो बुक वाला बटन हाईलाइट है, और यहाँ पे अनबुक मतलब कि कैंसिल, रूम की बुकिंग कैंसिल करने के लिए बटन बनाऊंगा अनबुक नाम से, वो यहाँ पर अब की बार डिसेबल होना चाहिए, क्योंकि जो रूम अवेलेबल है उसको बुक के लिए हाईलाइट होना चाहिए, अनबुक वाला तो डिसेबल होना चाहिए। इसी तरीके से जो रूम ऑलरेडी बुक है उसमें बुक वाला बटन है जो डिसेबल होना चाहिए और अनबुक वाला बटन है वो हाईलाइट होना चाहिए, मतलब एक्टिव होना चाहिए, ठीक है। सो ये हम करने वाले हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, फ़िलहाल यहाँ पर मैं यहाँ पर जैसे बात करूँ बटन्स की, तो आप देख सकते हैं ये वाला यहाँ पे एक बार मैं इसको क्लोज करके वापस से ओपन करता हूँ इस फाइल को, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बुक वाला बटन है, ठीक है, ये बुक। अब ये इसी तरीके से हम अनबुक वाला बटन भी यहाँ पे क्रिएट करेंगे, ठीक है। अनबुक मतलब कि यहाँ पर उसको बुकिंग है, उसको मान लो हमें कैंसिल करना है, तो उसके लिए हम कोडिंग करेंगे, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, उसके लिए सिंपल मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ, इसी तरीके का एक बटन बनने वाला है, ठीक है। कॉपी इसको मैंने किया और यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया लेट से, ठीक है, पेस्ट कर दिया। और अब मैं इसको रिफ्रेश करके चेक करता हूँ तो आप देख सकते हैं बुक इसके साथ साथ में एक बटन आ गया। अब हम क्या कर सकते हैं, इसका नाम चेंज करते हैं अनबुक, और इसका कलर भी चेंज करते हैं, इनमें थोड़ा स्पेस देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा स्पेस ऐड करना है मुझे, तो मैं इस तरीके से कर सकता हूँ, ठीक है। मैं लेट से यहाँ पे कुछ स्पेस ऐड कर देता हूँ और इसका मैं यहाँ पे बटन प्राइमरी है, इसको भी मैं चेंज करके लेट से मैं रेड कर देता हूँ डेंजर, और इसको भी मैं चेंज करके इसका नाम अनबुक कर देता हूँ। आप कैंसिल बुकिंग कुछ भी नाम रख सकते हैं, ठीक। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब हमें यहाँ पर जैसे ही रूम अवेलेबल है तो अवेलेबल है तो बुक वाला बटन एक्टिव है और अनबुक वाला इनएक्टिव होना चाहिए, ठीक है। ये अभी भी एक्टिव है क्योंकि हमने कॉपी कोड किया है कोड बुक वाले बटन का, बट ये इनएक्टिव होना चाहिए। जो रूम अवेलेबल है उसके लिए अनबुक वाला इनएक्टिव होना चाहिए और जो रूम बुक है उसके लिए एक्टिव होना चाहिए अनबुक वाला, और जो बुक वाला बटन है वो डिसेबल होना चाहिए। तो ये हम करने वाले हैं, ठीक है। सो हम इसमें क्या चेंज करेंगे, इसमें कुछ थोड़ा सा चेंज करेंगे बस। अनबुक वाला ये बटन है, इसमें आपको चेंजेस क्या करना है, जैसे यहाँ पर हमने इफ़ कंडीशन लगाई है, इफ़ आप देख सकते हैं इफ़ स्टेटस है जो जीरो है, मतलब कि रूम अवेलेबल है, अवेलेबल है तो ये अनबुक वाला बटन है वो डिसेबल होना चाहिए। ये बुक वाला कोड कॉपी किया इसलिए बुक वाला तो एक्टिव होगा, ये है बुक वाला बटन। अगर स्टेटस जीरो है मतलब कि रूम अवेलेबल है मतलब बुक करो, तो बुक करेंगे तो इसका मतलब ये है कि अगर स्टेटस जीरो है तो एक्टिव होना चाहिए, अदरवाइज डिसेबल होना चाहिए। बट अनबुक वाले के लिए जस्ट रिवर्स हो जाएगा, अगर स्टेटस जीरो है तो ये डिसेबल होना चाहिए, ठीक है। तो हम इसको कर देंगे डिसेबल्ड और अगर स्टेट अदरवाइज इसको कर देंगे हम एक्टिव, ठीक है, सिंपल। और अभी इसको मैं रिफ्रेश करके आउटपुट चेक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये रूम जैसे अवेलेबल है तो इसके लिए बुक वाला बटन एक्टिव है और ये डिसेबल ये डिसेबल है। और जैसे ये ऑलरेडी बुक है तो ये बुक है तो ये बुक वाला बटन तो डिसेबल हो गया और अनबुक वाला बटन एक्टिव है। तो इस तरीके से सबके लिए हम कर देते हैं। अभी हमने किया है पहले रूम टाइप के लिए जो है सिंगल नॉन एसी, इसी तरीके से इन बाकी के तीन टाइप्स हैं इनमें भी हम ऐड कर देते हैं। हमें क्या करना है, जस्ट यहाँ पर हमें ये कोड कॉपी करना है, यहाँ से जो अनबुक वाला बटन है इसका ये कोड कॉपी करना है, ठीक है। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं और इसको मैं बाकी के जो तीन हैं उनके लिए भी यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से मैं इसके लिए कर दूँगा, और सेम इसी तरीके से मैं लास्ट है जो रूम टाइप इसके लिए भी कर दूँगा, ठीक है। सो अब आप देख सकते हैं इसको रिफ्रेश करके कि यहाँ पर सबके लिए ये यहाँ पर बुक और अनबुक वाला बटन्स यहाँ पे कंडीशन के साथ एक्टिव, कंडीशन के साथ ऐड हो चुके हैं। मतलब कंडीशन का मतलब कि अगर अवेलेबल है रूम उसके लिए बुक वाला बटन एक्टिव होगा और अनबुक वाला डिसेबल होगा। इसी तरीके से अगर कोई रूम पहले से बुक है तो उसके लिए बुक वाला बटन डिसेबल होगा और अनबुक वाला बटन एक्टिव होगा। इनके साथ हमने सबके साथ यहाँ पे कंडीशंस के साथ हमने बटन्स ऐड कर लिए। अब हम क्या करना चाहते हैं, अगर हम बुक बटन पे क्लिक करते हैं, मतलब रूम बुक करना चाहता है कोई admin के थ्रू, तो इस बुक पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर जो बटन वहाँ पर जो सॉरी एक फॉर्म ओपन होना चाहिए जिसमें कुछ यूज़र अपनी बाकी की डिटेल्स जैसे यूज़र नेम, होल्डर नेम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, आईडी क्या है, कितने child adult, check in date क्या है, चेकआउट डेट क्या है, वो सारी फिल करके फिर फाइनल बुक करेगा। तो जैसे इस बुक वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो अब हम एक पेज बनाएंगे जो कि होगा बुक रूम नाम से, और उस पर हम वो फॉर्म बनाएंगे जिसमें यूज़र बाकी की डिटेल भर के सबमिट कर सकता है। तो जैसे ये बुक है, इस बटन पे क्लिक होता है तो ये कॉपी किया इसलिए ऑलरेडी यहाँ लिंक है admin book room, but admin को हम रिमूव कर देते हैं। हम जस्ट यहाँ पे जाएगा book room dot P H P, ठीक है, book room dot P H P. और book room dot P H P के लिए मैं यहाँ पर आप इसका एक नई फाइल बनाता हूँ admin में, ठीक है, ये admin में एक नई फाइल बनाता हूँ और इसको लेट से मैं सेव करता हूँ book room dot P H P, ठीक है। तो book room dot P H P आप देख सकते हैं, <clears throat> अगर हम इस पर क्लिक करते हैं किसी भी बुक वाले बटन पे, बुक पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये अभी मैं इसको सेव करता हूँ फाइल को, because ये उसी फाइल पे जा रहा है अभी भी। इसको मैं सेव करता हूँ और अब मैं रिफ़्रेश करके एक बार मैं अगर मैं बुक बटन पे क्लिक करता हूँ तो admin book room dot P H P पे जा रहा है ये। सॉरी, हमने यहाँ पर इसके लिए हमें चेंज करना होगा। अभी क्या ये सारे रूम टाइप हैं, हम पहले की बात करते हैं लेट से सिंगल नॉन एसी, क्योंकि मैं पहले वाले बटन पे क्लिक कर रहा था। तो अगर ये बुक वाला बटन क्लिक होता है तो हमें क्या करना है, इसको admin को हटा देना है, हमें simple book room dot P H P वाले फाइल पे जाना है, ठीक है। जैसे अगर मैं रिफ़्रेश करके इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये अभी भी ये admin के अंदर book room dot P H P पे जा रहा है। I don't know why, एक बार मुझे इसको सेव करना है, ठीक है। सिंगल नॉन एसी रूम है, ठीक है, मैंने इसको सेव किया और ये है बुक वाला बटन। अगर इस पर क्लिक होता है तो ये book room dot P H P file पे जाना चाहिए, ठीक है। मैं इसको सेव कर देता हूँ, I think पहले मैंने सेव नहीं किया था, और इसको रिफ़्रेश करता हूँ और अब मैं बुक पे क्लिक करता हूँ तो मैं वापस से लिखता हूँ, ये पता नहीं क्या हो रहा है बार बार, कई बार क्या ऐसा हो जाता है, वो इफ़ेक्ट है इसका जो चेंज करते हैं अपन उसका इसमें हम नहीं ले पाता है कई बार। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर लोकल होस्ट रॉयल और मैं admin dashboard को ओपन करता हूँ, ठीक है। बुक रूम पे जाऊँगा और बुक रूम के बाद मैं इस पर क्लिक करता हूँ अगर बुक, तो आप देख सकते हैं अब की बार ये यहाँ पर बुक रूम डॉट, हाँ sorry book room dot P H P पे रिडायरेक्ट हो रहा है। मैं खुद कंफ्यूज हो रहा था, ठीक है। सो अब ये book room dot P H P पे यहाँ पे रिडायरेक्ट हो रहा है, बट अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इसके अंदर कोड यहाँ पे हमें करना है, ठीक है। Book room dot P H P file के अंदर का कोड हमें यहाँ पे लिखना है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये फाइल हमने बनाई है book room dot P H P just अभी, तो अब इसके अंदर का कोड लिखेंगे हम। तो इसके अंदर का कोड क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर फॉर्म बनाएंगे हम, जो कि होगा हमारा जिसको यूज़र फिल करेगा बाकी की डिटेल्स। तो मैं क्या करता हूँ, index dot P H P का एच टी एम एल का कोड है उसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि कोड उसके सिमिलर रहेगा और बाकी के हम उसमें चेंज कर देंगे। तो मैं इस कोड को कॉपी कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ book room dot P H P में, ठीक है। और अब इसके अंदर हमें फॉर्म बनाना है। जैसे मैं अगर इसको रिफ़्रेश करता हूँ एक बार तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये index dot P H P का कोड आ गया क्योंकि हमने वही कॉपी किया है। अब मैं इस फॉर्म की जगह यहाँ पर वो फॉर्म बनाने वाला हूँ जिसको यूज़र फिल करके रूम को बुक करेगा, मतलब कि बाकी की बुकिंग डिटेल है वो हमें लेनी है यूज़र से, या तो वो हमें यहाँ पर उसके लिए फॉर्म बनाना है। फॉर्म ऑलरेडी बना हुआ है। हम क्या करेंगे, इसको लेट से मैं ग्रिड सिस्टम को एक बार फोर फोर में डिवाइड कर देता हूँ, फोर फोर और ये लास्ट वाला भी फोर, ठीक है। और हम इसमें यहाँ पे फॉर्म लिखेंगे। फॉर्म ऑलरेडी बना हुआ है, जस्ट हमें इनका नाम चेंज करना है। जैसे अभी ईमेल आईडी पासवर्ड के लिए इसमें हमें और फील्ड ऐड करने हैं। जैसे पहला हो जाएगा लेट से रूम नंबर के लिए, ठीक है, और इसका नाम भी यहाँ पे हो जाएगा रूम नंबर, ठीक है। इसी तरीके से सेकंड यहाँ पे हो जाएगा, मैं क्या करता हूँ अब इसी को मैं कॉपी करेंगे हम इसी को, जो इसको कुछ फील्ड्स हैं काफ़ी सारे उनके लिए हम बना लेते हैं। जैसे पहला हो गया रूम नंबर, सेकंड हो जाएगा रूम टाइप के लिए, थर्ड हो जाएगा holder name, holder ID, mobile, address, number of child, number of adult, check in date और चेकआउट डेट, ठीक है। तो मैं इतनी बार इसको कॉपी कर लूँगा और इसको मैं चेंजेस कर दूँगा। अब नाम जैसे पहला हो गया रूम नंबर, इसका नाम हो गया रूम नंबर, सेकंड हो जाएगा लेट्स से रूम टाइप के लिए, ठीक है, रूम टाइप, इसका नाम भी मैं चेंज कर दूँगा लेट्स से रूम टाइप, और फिर यहाँ पर रूम टाइप के बाद आता है लेट्स से होल्डर नेम, ठीक है, तो ये हो जाएगा होल्डर नेम और इसका नाम मैं यहाँ पे चेंज करके होल्डर नेम, फिर हो जाएगा होल्डर नेम के बाद आ जाएगा यहाँ पे होल्डर आईडी, ठीक है, और इसका नाम भी मैं चेंज करके लेट से होल्डर आईडी कर दूंगा। होल्डर आईडी के बाद लेट से आता है मोबाइल नंबर, ठीक, होल्डर मोबाइल, और इसको भी मैं चेंज करके होल्डर मोबाइल कर दूंगा, ठीक है। इसके बाद आता है एड्रेस, ठीक है। तो एड्रेस के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इनपुट की जगह टेक्स्ट एरिया यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आएगा होल्डर एड्रेस, होल्डर एड्रेस, और यहाँ पर मैं इनपुट की जगह मैं टेक्स्ट एरिया यूज़ करूँगा, ठीक है। तो टेक्स्ट एरिया मैं यूज़ करूँगा तो मैं क्या करता हूँ, लेट्स से इसकी रोज़ यहाँ पे मैं लूँगा थ्री और कॉल्स मैं लूँगा लेट्स से फोर्टी, और इसकी क्लास हो जाएगी फॉर्म कंट्रोल, ठीक है। और यहाँ पर इसका नेम हो जाएगा एड्रेस, ठीक है, एड्रेस, और ये हो जाएगा लेट्स से रिक्वायर्ड भी कर देते हैं, ठीक है। सो ये हो गया यहाँ पे एड्रेस। एड्रेस के बाद आता है चाइल्ड, नंबर ऑफ चाइल्ड, ठीक है, चाइल्ड कितने हैं, तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ नंबर ऑफ चाइल्ड, ठीक है। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, एक बार मैं इसको रिफ्रेश करके आपको इसका आउटपुट चेक कराता हूँ। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे admin लॉगिन की जगह मैं यहाँ पे इसको चेंज कर देता हूँ, हेडिंग को भी, लेट्स से इसकी हेडिंग हम कर देते हैं यहाँ पे fill the given detail, fill the given details, ठीक है। तो इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फिल द गिवन डिटेल्स। अब इसको रूम नंबर आ गया, room type, holder name, holder ID, mobile number, address के लिए इनपुट वो टेक्स्ट एरिया आ गया, नंबर ऑफ चाइल्ड। अब नंबर ऑफ चाइल्ड में आप जैसे यहाँ पे नंबर टू चाइल्ड है मैनुअली लिख सकते हैं, बट हम यहाँ पे क्या करेंगे सेलेक्ट वाला वो बनाएंगे टेक्स्ट वो इनपुट फील्ड, ताकि यू यहाँ पे सेलेक्ट कर सके नंबर ऑफ चाइल्ड, ठीक है, वो अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मैनुअली टाइप करने की बजाय यहाँ पर हम क्या करेंगे, वो सेलेक्ट वो फील्ड का यूज़ करेंगे, फॉर्म फील्ड का, ठीक है। तो हमें क्या करना है ताकि हम यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर सकें कि नंबर ऑफ चाइल्ड कितने हैं वो हम सेलेक्ट कर सकें डायरेक्ट। तो हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, जैसे मैं टैग यूज़ करूँगा सेलेक्ट का, है ना, और इसके अंदर मैं इसकी पहले तो मैं इसकी क्लास में डिफाइन करूँगा, यहाँ पे जो सेलेक्ट है उसकी क्लास हो जाएगी यहाँ पे फॉर्म कंट्रोल, बिकॉज ये भी फॉर्म का ही पार्ट है, ठीक है, फॉर्म कंट्रोल हो जाएगी क्लास, और इसका नेम भी यहाँ पे मैं चेंज करके लेट से चाइल्ड नंबर, ठीक है, कर दूँगा। और इसके बाद यहाँ पर मुझे ऑप्शन का यूज़ करना है, और ऑप्शन में यहाँ पे हम मैं दूंगा लेट से सेलेक्ट, ठीक है, और फिर अगेन मैं यहाँ पे ऑप्शन सॉरी ऑप्शन का यूज़ करूँगा ज़ीरो, और ऐसे ही लेट से जितने चाइल्ड हम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। लेट से हम फाइव तक रखते हैं, three zero one two three four and five, ठीक है। जैसे नंबर ऑफ चाइल्ड ज़ीरो है, लेट से वन हो सकता है, टू हो सकता है, 3 4 एंड 5, ठीक है। तो अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से नंबर ऑफ चाइल्ड यहाँ पे हम सेलेक्ट करने वाला हमने सेलेक्ट बॉक्स बनवाया, ठीक है। इसी तरीके से हम नंबर ऑफ अडल्ट्स के लिए भी यहाँ पे कर देंगे सेम, इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, कॉपी, और इसको मैं नंबर ऑफ अडल्ट के लिए यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ इसकी जगह, ठीक है। और इसको चेंज कर सकते हैं, नंबर ऑफ एडल्ट कितने हैं, ठीक है, और यहाँ पर इसका नेम भी मैं चेंज कर देता हूँ, लेट्स से अडल्ट नंबर, ठीक है। सो और लास्ट हो जाएगा यहाँ पे second last check in date, ठीक है, चेक इन डेट, और इसका नाम मैं लेट्स से इसको शॉर्ट में नाम दे देता हूँ मैं इन डेट, ठीक है, और लास्ट हो जाएगा यहाँ पे चेकआउट डेट। तो ये ज़रूरी फील्ड्स हैं जो अगर आप होटल में जाते हैं बुकिंग करते हैं तो आपको नीड होती है एक तरीके से। आप जो भी और डिटेल इन्फॉर्मेशन ऐड करना चाहें वो कर सकते हैं, और इसको मैं शॉर्ट में आउट डेट लिख दूँगा, ठीक है। और यहाँ पे सबमिट बटन बना देंगे, और लेट्स से इस बटन का नाम मैं चेंज कर दूँगा बुक रूम, ठीक है, बुक रूम, और इसको भी मैं यहाँ पे बुक नाउ, बुक नाउ। अब मैं सेव करके इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं इसका ये फॉर्म कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। जैसे यहाँ पे number of child, number of adult select कर सकता है, check in date, checkout date और बुक नाउ. तो ये कब ओपन होगा ये फॉर्म, जैसे यहाँ पर किसी भी बटन पे अगर वो क्लिक करता है कोई भी यूज़र, जैसे इस पर क्लिक करेगा लेट से, तो इस पर क्लिक करेगा तो ये डिटेल फिल करो, और ये डिटेल फिल करने के बाद फिर बुक करेंगे तो फिर रूम बुक होगा, ठीक है। अब इससे पहले हम क्या देखना चाहते हैं, यहाँ पे हम करना चाहते हैं जैसे अगर लेट से यूज़र इस पर क्लिक कर रहा है 103 पे, और इसको रूम का टाइप भी पता है, लेट से सिंगल नॉन एसी रूम है और इसका टाइप है 103, ठीक है। तो इस पर वो क्लिक करेगा तो उसको पता है कि मैं 103 नंबर का रूम बुक कर रहा हूँ और उसका टाइप है सिंगल नॉन एसी, तो उस पर क्लिक करेगा तो यहाँ पर फिर से उसको रूम नंबर टाइप करना पड़ेगा, रूम के टाइप है जो एंटर करना पड़ेगा। तो ऐसा ना हो, बिकॉज हम चाहते हैं कि यूज़र को पता है ना पहले से, जैसे 103 रूम नंबर का सिंगल नॉन एसी रूम को बुक कर रहा है, तो हम चाहते हैं कि ये डिटेल ऑटोमेटिक यहाँ पे रूम नंबर और रूम का टाइप ऑटोमेटिक आ जाए, बाकी की डिटेल वो फिल करे, ठीक है, ये उसको फिल ना करनी पड़े बार बार। तो इसको अब हम कैसे करेंगे, आपको पता है इसका हम यूज़ कर सकते हैं, इसमें ट्रिक कैसे हम कर चुके हैं पहले भी। इस पर हम क्लिक करेंगे तो हम क्या करेंगे, जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो मैं ऑटोमेटिक इस यूआरएल में मैं इन्फॉर्मेशन सेंड करूँगा, ये रूम नंबर कौन सा है, इसकी टाइप कौन सी है, वो मैं यूआरएल में सेंड करूँगा, ठीक है। यूआरएल के थ्रू मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ यूआरएल के थ्रू वो इन्फॉर्मेशन मैं सेंड करूँगा, रूम का नंबर, रूम की टाइप, और फिर यहाँ पर हम वो उसको शो करवा देंगे, ठीक है। तो ये कैसे करेंगे हम, ये यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। ये हम करेंगे जैसे ये रूम्स वाला है तो इसमें जैसे आप देख सकते हैं, अगर पहले हम सिंगल नॉन एसी की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर ये बुक है, अगर बुक पे यूज़र क्लिक करता है तो इसके लिंक है book room dot P H P, but हम अगर यू आर एल में इंफॉर्मेशन सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं क्वेश्चन मार्क लगाकर लेट से रूम नंबर लेट से जो भी होगा, लेट से 101 एंड एड्रेस लगा के यहाँ पर लेट से मैं रूम की टाइप है जो भी होगी वो सेंड कर सकता हूँ इस तरीके से इन्फॉर्मेशन। बट हम सेंड करेंगे रूम नंबर इक्वल। अब रूम नंबर क्या है वो तो हम ऑटोमेटिक मतलब जिस भी बटन पे क्लिक करेगा, लेट से इस बटन पे क्लिक कर रहा है तो उसका रूम नंबर 103 है, इस पे क्लिक करेगा तो इसका 101 है, तो ये ऑटोमेटिक लेना चाहिए। तो इसमें हम PHP का कोड लिखेंगे, ठीक है। इसमें हम PHP का कोड लिखेंगे ताकि PHP के कोड के द्वारा वो हमें यहाँ पर दिखाए। तो PHP का कोड कैसे लिखेंगे हम इसमें, यहाँ पर जैसे मैं क्वेश्चन मार्क करके रूम नंबर इक्वल, अब रूम नंबर क्या है वो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऑलरेडी हमने PHP का कोड लिख के यहाँ पर और प्रिंट करवा देंगे, यहाँ पे क्या करवा देंगे क्योंकि PHP में हमने रो नाम के डेटाबेस से सारी इन्फॉर्मेशन तो पहले ही ऑलरेडी फैच की हुई है यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, इको और PHP में यहाँ पर मैं इको करवा दूंगा, इको क्या करूँगा, रूम नंबर, ठीक है, लेट से पोस्ट, सॉरी हाँ पोस्ट, और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, रूम नंबर है, पोस्ट नहीं सॉरी, यहाँ पर रो, रो नाम के उसमें हमने ऑलरेडी इसको फैच किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसमें मैं रूम नंबर यहाँ पर मैंने यहाँ पे प्रिंट करवा दिया। तो अब देखिए इन्फॉर्मेशन हम सेंड कर रहे हैं question mark room number equal, और जो रूम नंबर है वो PHP के थ्रू हमने यहाँ पर सेंड कर दिया, ठीक है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे डॉट ऑपरेटर था आगे हम यहाँ पर अब रूम की टाइप एड्रेस करके रूम टाइप आर टी लिखता हूँ मैं शॉर्ट में, R T equal let say A, ठीक है, आर टी इक्वल ए। ए का मतलब है यहाँ पे सिंगल नॉन ए सी। हम क्या करते हैं, इनको ए बी सी में डिवाइड कर देते हैं, लेट से कि ए बी सी में 1 मिनट, इसको हम ए बी सी में डिवाइड कर देते हैं। Room type let say A, A का मतलब है सिंगल नॉन ए सी, बी का मतलब हो जाएगा सिंगल ए सी, सी का मतलब हो जाएगा डबल नॉन ए सी और डी का मतलब हो जाएगा डबल ए सी, ठीक है। तो आर टी इक्वल ए। तो अब हमने ये ब्राउज़र में इंफॉर्मेशन सेंड करी है, मैं फिर यहाँ पे यहाँ क्वेश्चन यहाँ पे मैं लगा दूंगा लेट से सेमी कॉलन, ठीक है। सो अब यहाँ पर आई थिंक ये सही है। एक बार मैं क्या करता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ और चेक करने के लिए लेट से मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने इंफॉर्मेशन सेंड की है, रूम नंबर इक्वल 103 और रूम टाइप ए, ए का मतलब सिंगल नॉन एसी, ठीक है। सो इसी तरीके से हम बाकी के इन पे भी इंफॉर्मेशन सेंड करने के लिए इन पे भी हम वो कोड अप्लाई कर देते हैं। कोड क्या करना है, सिंपल यहाँ पर हमें ये वाली लाइन कॉपी करनी है यहाँ तक की, ठीक है।
ये सब जगह करनी है, जैसे single non AC, single AC के लिए भी कर देते हैं। जैसे अगर बुक पे क्लिक करता है तो बुक पे क्लिक करेगा तो यहाँ पर इस admin को भी मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। इसी तरीके से मैं डबल नॉन एसी के लिए कर दूँगा। अगर ये बुक वाला बटन है, ठीक है, इसको मैं admin को रिमूव करके यहाँ पर सेंड कर दूँ, और इसी तरीके से मैं लास्ट टेस्ट के लिए कर दूँगा। ये बुक वाला बटन है तो यहाँ पर book room dot P H P और इसके नीचे मैं इसको यस, ठीक है। अब मैं रिफ्रेश करूँगा और अब मैं किसी भी लेट से मैं डबल नॉन एसी रूम को लेट से इस टू जीरो टू को बुक करना चाहता हूँ डबल नॉन एसी, तो मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ब्राउज़र में ये सेंड करेगा रूम नंबर 202 और रूम टाइप यहाँ पर सी टाइप करना चाहिए। तो मैं सबके लिए यहाँ पर चेंज कर देता हूँ, मैंने कॉपी किया है इसलिए यहाँ पर ए हो गया, ठीक है। जैसे डबल एसी रूम है उसके लिए हो जाएगा डी, ठीक है, और ए बी सी डी हम रख लें, ठीक है, इसके लिए हो जाएगा सी और इसके लिए हो जाएगा बी, ठीक है, ताकि हम आइडेंटिफाई कर सकें कि रूम का टाइप क्या है, ठीक है। अब मैं रिफ्रेश करके लेट से मैं, मैं बुक करना चाहता हूँ इस रूम को डबल ए सी में two zero two five three को बुक पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं रूम नंबर 253 और रूम टाइप डी मतलब कि डबल ए सी, ठीक है। तो ये हम यहाँ पे ब्राउज़र में इंफॉर्मेशन सेंड की है। अब यहाँ से इन्फॉर्मेशन फैच करके हम यहाँ पे शो करवा देंगे रूम का नंबर और रूम का टाइप, ठीक है। तो वो करवाते हैं हम, वो कैसे करवाएंगे, अब हमें यहाँ पर ये फॉर्म है, इसमें यहाँ पर हमें क्या करना है, रूम का नंबर और रूम की टाइप है यहाँ पर हमें प्रिंट करवानी है यहाँ पे वो, तो इसकी वैल्यू में हम यहाँ पे प्रिंट कर देंगे वैल्यू, और वैल्यू में क्या लिखेंगे यहाँ पर PHP का कोड लिखेंगे हम, PHP का कोड लिखेंगे, ठीक है, और इको करवा देंगे, PHP का कोड लिखेंगे यहाँ पे इको करवा देंगे। इको, इको कैसे करवाएंगे, अब आपको पता है कि हम गेट के द्वारा जब भी यूआरएल से कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है तो हम गेट के द्वारा यहाँ पे लेते हैं, गेट आर एन मतलब रूम नंबर, ठीक है। और इसी तरीके से मैं यहाँ पर रूम की टाइप है वो भी प्रिंट करवा दूंगा, बट उसमें जैसे हम रिफ्रेश करता हूँ मैं देख सकते हैं रूम नंबर यहाँ पे आ चुका है ऑटोमेटिक, यहाँ से इसी को फैच किया है हमने, ठीक है। इसी तरीके से रूम टाइप अगर डी है तो अब यहाँ पर हम डी तो प्रिंट नहीं करवाएंगे, डी तो हमने हमारे समझने के लिए एक जस्ट समझने के लिए लिया है, ठीक है। तो डी का मतलब है डबल नॉन एसी, ए का मतलब होगा सिंगल नॉन एसी, बी का मतलब होगा सिंगल एसी और सी का मतलब होगा डबल नॉन एसी। तो हम यहाँ अगर डी है तो यहाँ पे हम लिखना चाहते हैं डबल एसी, तो हम यहाँ पर इफ़ कंडीशन लगाएंगे। यहाँ पर रूम टाइप है, अब इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर वैल्यू, ठीक है, वैल्यू, और इसमें हम यहाँ पर PHP का कोड लिखेंगे, PHP, ठीक है, PHP कोड लिखेंगे। अब इको करवाएंगे, बट इको कैसे करवाएंगे, इफ़ कंडीशन से सहायता से करवाएंगे। इफ़ पहले हम चेक करेंगे, इफ़ जो रो है, ठीक है, मतलब रूम नंबर है, उसका स्टेटस उसका स्टेटस लेट से ज़ीरो है, ठीक है, उसका स्टेटस ज़ीरो है, इसका मतलब रूम नंबर एम्प्टी है, ठीक है, सॉरी उसका स्टेटस वन मिनट ज़ीरो नहीं, अगर सॉरी मैं गलत बोल गया, यहाँ पर रो नहीं करेंगे हम टोटली, मैंने गलत लिखा है, वन मिनट, यहाँ पे हम करेंगे गेट, ठीक है, मतलब यूआरएल से इंफॉर्मेशन ले रहे हैं ना, तो गेट में आर टी मतलब रूम टाइप है जो लेट से ए के इक्वल है, ठीक है, वो ए के इक्वल है तो हमें क्या करना है, ठीक है, मैं हाँ अगर रूम की टाइप है, गेट से हमने लिया रूम टाइप ए है, तो हमें यहाँ पर इको करना है क्या, इको, फिर हमें इको करना है यहाँ पे, तो यहाँ पर हमें इको करना है क्या, मतलब ए का मतलब होता है सिंगल नॉन एसी, ठीक है, सिंगल नॉन एसी, और वन मिनट, और यहाँ पर लगता है कुछ गलती कर रहे हैं, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। Get room type A, so हम क्या करेंगे यहाँ पर, जैसे एक मिनट, हम यहाँ पर करना चाहते हैं कि रूम की टाइप अगर ए है, ठीक है, अगर यहाँ पर if get room type A तो इको करेंगे हम सिंगल नॉन एसी, तो हम क्या करेंगे, हाँ सॉरी, यहाँ पर डबल कोड्स के अंदर हम डबल कोड्स यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पर हमें सिंगल कोड्स यूज़ करना होगा, ठीक है, सिंगल कोड्स, ठीक है, इस तरीके से। और फिर मैं दोबारा इफ़ लगाऊंगा, इफ़, तो मैं क्या करता हूँ इसी को कॉपी कर लेता हूँ इफ़ को ही, क्योंकि इफ़ हमें बार बार लगाना पड़ेगा चार के लिए। इफ़ कॉपी किया मैंने, फिर मैं दोबारा इफ़ लगाऊंगा, इफ़ यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर मैं सिंगल नॉन एसी के बाद सेमी कॉलन और लगाऊंगा, ठीक है, सिंगल नॉन एसी इसके बाद सेमी कॉलन, ठीक है। तो इफ़ रूम की टाइप अगर बी है, यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखेंगे आप कंफ्यूज नहीं होंगे, बी है तो इसका मतलब हुआ सिंगल एसी, ठीक है, और सिंगल एसी, और इसी तरीके से फिर मैं एक बार इफ़ लगाऊंगा, ठीक है, इफ़ रूम की टाइप है जो सी हुआ, इसका मतलब है डबल नॉन एसी, ठीक है, डबल नॉन एसी, यहाँ पे मैं कॉलन लगाऊंगा और एक बार लास्ट बार मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पे कॉलन लगाऊंगा, और अगर रूम की टाइप डी है इसका मतलब हुआ डबल एसी, ठीक है, डबल एसी। इसको सेव करके मैं रिफ्रेश करके एक बार आउटपुट चेक करता हूँ। आप देख सकते हैं डबल ए सी टू फाइव थ्री। तो मैं वापस से एक बार मैं रिफ्रेश करूँगा, ठीक है, और मैं किसी पे भी मैं क्लिक करूँगा, एक किसी पे नहीं, वन मिनट, मुझे क्या करना है, हाँ मैं जैसे किसी पे इस पे लेट से मैं क्लिक करता हूँ, मैं डबल ए सी और टू फाइव टू इस पर क्लिक करता हूँ, बुक करता हूँ, तो देखो टू फाइव टू ऑटोमेटिक आ चुका है डबल ए सी, ठीक है। ये यहाँ से इन्फॉर्मेशन गेट कर रहे हैं, फैच कर रहे हैं, ठीक है, सेंड करके फैच करके यहाँ पे शो करवा रहे हैं। तो ये हो गया यहाँ पर फॉर्म में हमने, अब हमने देखा कि रूम नंबर और रूम टाइप ऑटोमेटिक हमने यहाँ पे फैच कर लिया है, ठीक है। अब हम चाहते हैं कि बाकी की इन्फॉर्मेशन यूज़र सेंड कर देगा, जैसे यू होल्डर नेम क्या है, होल्डर आईडी क्या है, ये सब भर के इसमें डिटेल और बुक नाउ पे क्लिक करेगा तो रूम बुक होना चाहिए, ठीक है। तो अगर बुक नाउ पे फिर क्लिक करेगा तो रूम बुक होना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें PHP का कोड लिखेंगे।